कि एक एक एसा टॉपिक है जिससे हर एक्जाम में जितने भी गौर्मेंट एक्जाम से उसमें एक कुर्सन बनता है और जिससे गौर्मेंट एक्जाम जिससे सहसी रेलबर पौरिस लेकपाल Services ग्रोड़ी जो जो २क्रोडी जो टी गया लेवल होते white kulis प्ली जो कुर्शम जो इक पंता है यह कुर्श्स जनल्ी आजिक कडि़ल साइंस बद इससे तीन फॉर्म में पूछा जाता है एक तो रीजनिंग में भी पूछ लिया जाता है और जनरल साइंस में अगर यह पूछा जाता है तो दो फॉर्म से पूछता है पसली मैं बताऊंगा कि रीजनिंग में किस तरह से यह पूछते हैं रीजनिंग में पूछते हैं कि जैसे एक a meter है a meter से हम लोग electric current measure करते हैं और तो फिर लेक्टोमीटर से क्या measure करेंगे लेक्टोमीटर से क्या measure करेंगे तो option दे रखे होते हैं कि density of milk, density of butter, speed of air and and data test ऐसे option दे रखे होते हैं तो इस तरह से यह reasoning में एक question पूछा जाता है और general science में question पूछा जाता है second tap तो वो direct पूछ लेता है which instrument is used for which instrument is used for measure temperature ऐसे पूछ लेगा तो option दे रखे होंगे thermometer and three more options और जो second third type है वो matching में पूछता है कि 4 meters से दे रखे होंगे 4 meter से दे रखे होंगे 4 meter से दे रखे होंगे 4 और किस-किस चीजों को वो major करते हैं वो ऐसे ABC option में तो हमें matching करना होती है तो इस form से मदलब यह 3 question बनते है मदलब तीन टैप से यह 1 question बनता है तो guys start करते हैं हम पहले वीडियो को और देखते हैं क्या-क्या वो instruments हैं तो ECG और इसे EKG भी बोलते हैं तो आप confusion ना होना कि EKG भी आ सकता है तो guys इसकी full form होती है मैं बताना जाओंगा electro-cardiography इससे guys heart activities को measure किया जाता है heart activities को measure किया जाता है इससे और EUG की full form होती है electro-oculography इससे guys मतलब जो cornea होता है आईस में cornea की activities को measure किया जाता है power को measure किया जाता है activities को measure किया जाता है और power को कि वह किस basis पे मतलब भर कर रही है या किस power पे मतलब यह बाकी है कितनी फॉबर उसकी इसकी ठीक तो यह कॉर्णिया पार्ट को मेजर रखनने के लिए यूज होता है और एमजी गाइस एलेक्ट्रो मायोग्राफि इसमें गाइस क्या होता है कि जो मेजर हैल्थ उफ म्सल्स हैं आ नर्थ उसकों सीखाव की हैLÈथ को ludー करने के लिए इसकोई उज करते हैं कि कोई मसल्स मतलब मास पैसी प्रॉब्लम नहीं किसी मास पैसी मेर्ष ऐल्थ सेल्स में कुई र्यक्ट्र ही या वार्ट क छें कर रही कर रही है खिंद सेजिए है इसकी फुल फॉर्म को भाइचन सी यह मैं फुल फॉर्म भी पूछ लेता है चार ओक्षन दे रहे हूं है मैचिंग करा के यह डिरेक्ली पूछ लेता है कि यह एम जी है तो इसमें एम एम पार्ट का क्या मतलब है यह किस स्टिडी से रिलेटेड है और इजी का गाइस फॉल फॉर्म होती है इलेक्ट्रो नी सैफलो ग्राफ इसमें गाइस हम स्टिडी करते हैं एक्टिविटीज इलेक्टिकल एक्टिविटीज ओफ इलेक्टिकल एक्टिविटीज ओफ ब्रेन इसमें गाइस ब्रेन की स्टिडीज करते हैं इसमें इसमें की स्टिडीज खरते हैं इसमें को फॉल वाम हॉ कि इज इलक्टो नीस ऐह लोगन और गैस तो फिपत है मुआती मिटर से इल्टीट्टूट मेजर करते हैं मॉंटेन्स हो गया मॉंटेन्स का को मेज़िए इसको यूज़ करते हैं और फोटोमीटर से आप समझ रहे हैं जो वर्ड एक रूट वर्ड होता है फोटो तो फोटो का मतलब होता है लाइट तो समझ गया होंगे गाइस और इसको कभी-कभी ये फोटोमीटर ना पूच कर लक्समीटर पूचता है वर्ड दोनों का अंसर सेम है कि फोटोमीटर को ही लक्समीटर बोलते है और गाइस हमें इससे इससे इंटेंसिटी ओफ लाइट को मेजर करते हैं इससे और गाइस हमारा नेक्स्ट है एनिमोमीटर ये गाइस इससे वेलोसिटी ओफ विंड मेजर करते हैं और डारेक्शन ओफ विंड मेजर करते हैं डारेक्शन ओफ विंड वेलोसिटी और डारेक्शन मेजर करते हैं एनिमोमीटर से ये कोशन अक्सर गाइस ये कोशन बहुत पूचा जाता है कि वाट विच इस्टिम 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 इस्ट और मेजरिंग वेलोसिटी ओफ विंड तो ये तो बहुत पूचा जाता है यह जरूर याद रखें अनुमिन्होमीेटर अर अडियोमेटर से इंतेंसिटी ओव सॉंड मेजर करते हैं और वेहरोमीटर से सभी को मालुम है कि प्रेसर मेजर उत्या जाता है इससे और इसे जो इन्वेंटर थे अग वेरो मेंटर के वह थे यह E Toricelli E Toricelli इनका पूरा नाम हैessentialista Evangelista वो Evangelista भी करके पूछ ले था E Toricelli करके भी पूछ ले था है E Toricelli sorry पूरा नाम है Evangelista Toricelli और Guys, वारोमेटर को प्रेशर मेजर करने के जो ब् pracy करते हैँ और कॉलोरी मेटर को को intensity of color major करने के लिए उज़ करते है इंटेंसिटी ओफ कलर कि यह अभी तब पिलाल नहीं पूछा गया है कि कालोरी मीटर गट मैंने रख दिया कि मनलब बाइचंस अगर कोशन आ भी जाता है तो आप कर पाएं से और तर्मोमेटर को गईस सब्सक्राइजर क्लिए तर्मोमेटर इसे इसमें तर्मोमीटर हो रेयर छिर्मीटर के maior ये उज़ियो सबहरानों आता यह पाइजर करता। इसमें वहेजर का उत्यों रे थे के और मेजर्ण्ग हाई टेंपरेचिर मेजी डिवईस और गास्ट बनते हैं ए यह साइरोमीटर यह भी टेंपरेचर के लिए यह बैजरन टेंपरेच होगशुआ सफ यह लेैं इसे तो लो टेमपरेचर मेजर करते हैं लो टेमपरेचर यह इससे लो टेमपरेचर मेजरिंग टेवाइस है गाइस सारुमेटर तो ये टेमपरेचर के मलना तीन पूछे जाते हैं यह तो टेरक्टनकृचर पूछ लेगा घ्रता यहाथ पैरोमेटर पूछे गा यह सारिवूर मेटर पूछेगा तो तीनों में डेफरैंज नेकिन इससे लो ठेटनकृचर के मंने और आहएस Always Piedrata दिगा व्य यह है देफ्थ मेंजर करने के लिए आता है देफ्थ मेंजरिंग डिवाइस मेंली यूजड वाई मेंली यूजड इन शिप्स टेफ्थ मेंजरिंग डिवाइस फ्लक्स मेंजरिंग डिवाइस मेंजरिंग डिवाइस मेंजरिंग डिवाइस मेंजरिंग डिवाइस फ्लक्समीटर बोलते हैं उसे और हैड्रमीटर से गयाइस सभी को मालूम है कि देंस्टी अफ मेंजर देंस्टी ऑफ वाटर मेंजर किया जाता है water major करते हैं इससे density of water major device है hydrometer और जो hydrometer है वो इसी से related है इसमें guys क्या होता है humidity of humidity of air major करते हैं और इसका जो second ये अक्सर मतलब hydrometer तो पूछा ही जाता है और एक लिखके आएगा hygro scope भी करके पूछ लेते हैं तो आप ध्यान रखें कि मतलब hygro scope और hydrometer बात एक ही है hydrometer और hygro scope दोनों से एक ही humidity of air major की जाती है और guys lactometer से सभी को मालूँ हो density of milk major करते है density of milk major करते है और ये इसमें जो milk होता है वो lactic acid पाय जाता है milk में lactic acid और जो bacteria होता है lactobacillus lactobacillus और cut formation cut formation के लिए next है हमारा guys manometer इससे ये pressure acting device है pressure acting on column of fluid इससे मतलब कितना pressure act हो रहा है मतलब जो जैसे पानी निकलता है टंकी से तो ये उस जो डाइमेटर होती है टंकी की जो जो गॉल्म आक्टे जो प्रेशर लग रहा है उस प्रोवो उसको मेजर करता है कितना प्रेसर जो फिलूड जब तंकी से आ रहा है वो कितने उससे आ रहा है इंडेस्टिय से आ रहा है उससो मेजर करते हैं प्रेसर एक्टिंग ओन कौन मनो फिलूड मैनुमेटर से मेजर किया जाता है गाइस और emitter से guys सभी जानते हैं electric current को measure करते है electric current को measure करते है और guys galvanometer भी current measuring device है current measuring device what small quantity of small quantity of current measure करते है galvanometer guys से current measuring device है इसे small quantity का current होता है उससे measure करते है और emitter से to electric current करते ही है guys ohm meter से resistivity measure करते है resistivity resistance resistance measure करते है और emitter से guys density of of liquid measure किया जाता है हमें मालूम है कि hydrometer density of water measure करने के लिए जाता है अच्छे जो पिक्नोमीटर है जो पिक्नोमीटर है उससे density of liquid measure करते है जैसे lubricants हो गया वह भी liquid है oil भी liquid है तो oil की density measure करते है लेकिन सिर्फ hydrometer से सिर्फ water की density measure की जाती है तो दोनों में बस इता ही difference है हाला कि water भी एक liquid है बट पिक्नोमीटर से जिसे oil हो गया lubricants हो गया इनकी density measure की जाती है guys reflectometer से intensity of या refractive index को measure की जाता है measuring device refractive index measuring device यह हमारा होता है refractometer तो guys याद रखना है now move to next इसमें क्या है guys selenometer इस पार्ट से समझ गया है हम में थोड़ा बहुत कुछ कि seleno तो guys यह salinity of water measure करने के लिए आता है यह salinity of water measuring device mainly used for sea water spigmometer spigmomanometer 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 medical instrument है medical instrument है medical instrument है और इससे guys BP billet pressure measure किया जाता है billet pressure measuring device है और इस्टेटिस्कोप से guys heart beat measure की जाती है heart beat या मतलब अगर कोई person मतलब इससे सांस लेने में दिख थे थे तो डोक्टर बस यह में measure करता है कि heart beat की देल की दाटकन सही चल रही है या किसी person को सांस लेने प्रॉब्लम है तो जो गले में सीने में मतलब खस-खस की है या बाज होती है यह सम मेजर करने के लिए doctor इससे यूज करता है स्टेटिस्कोप को से हम हंदे में एक आला भी बोलते है और यूडोमीटर से guys rain gauge measure किया जाता है rain gauge सुनो होगा कि वहाँ इतने mm की बारिस होई है इतने mm mm बारिस होई है तो यह guys rain water को measure किया जाता है इससे rain water measure किया जाता है कि कितनी बारिस पढ़िये कहीं किसी एरिया में तो guys उसे बोलते है यूडोमीटर और ultrasono scope से guys ultrasonic babes को measure किया जाता है ultrasonic babes measuring device ultrasonic measuring device ultrasonic measuring device इससे बोलते है guys ultrasono scope और ventrometer से guys इस it measures the the flow rate of fluid ventrometer यह mainly जैसे कितना बानी कितनी speed से बहरा है यह उस rate को measure करता है और कितनी देर में किसी tank को भर देगा यह flow rate of fluid major होता है ventrometer से major होता है कितनी देर में यह guys fluid के लिए mainly wish होता है और guys next बढ़ते है next instrument में तो यह guys क्या है viscometer आप इसे समझ जाओंगे guys visco एक root word है guys measuring viscosity of liquid liquids measure करने के लिए आता है measuring viscosity of liquids viscometer device को यूज करते हैं और voltmeter से भी जानते है guys की potential या potential या voltage को measure करते हैं इससे voltmeter से और wattmeter से guys power को measure किया जाता है voltmeter से power electrical power electrical power को measure किया जाता है guys और wattmeter से और stadiometer guys एक medical instrument है hospitals में use होता है एक doctor use करता है ऐसे यह guys stadiometer पोच लेगा या तो वह heightometer पोचेगा और दोनों सेम ही है तो guys heightometer देकर ना देकर क्योंकि heightometer से direct पता चलता है कि height को measure करते हैं लेकिन वह heightometer ना देकर steady meter देता है तो guys confuse नहीं होना यह height measure करने के लिए यूज होता है height measuring device है height measuring device है height measuring device है heightometer और पीजो मीटर से guys sorry pressure of liquid और gas measure किया जाता है pressure of liquid और gas measure करते हैं इससे पीजो मीटर से और spectrophotometer से guys sorry growth of bacteria measure करते है growth of bacteria measuring device है इससे next देखते हैं guys मारा जो next है वो gonometer है gonometer से guys determine किया जाता है angle of crystal angle of crystal crystal determine करते हैं gonometer से इस टाइप का guys device होती है यह device का एक मतलब instrument होता है इस तरह से होता है परहप्स goniometer और hemocytometer से guys used for content blood cells count किया जाता है जिससे हम सभी जानता है कि RBC 120 something होती है या कुछ है इससे counting blood cells को measure किया जाता है और spirometer से guys measure measuring air capacity of lungs air capacity of lungs lungs की air capacity को measure किया जाता है spirometer से measuring the air capacity of lungs from any surface any water surface किसी भी water surface किसी भी water surface से जो evo-pression होता है भाप बनके जो पानी ओड़ता है वो किस quantity में ओड़ रहा है या किस quantity में भाप बनना है वो evo-poorimeter से measure करते है guys poc genometer से measure measure किया जाता है root bracer को root bracer को और यह guys इसमें भी option आ जाता है कभी growth of plants को भी major करते हैं oxygenometer से growth of plants और कभी-कभी guys मतलब जो oxygenometer ना पोचकर वो kresco graph पोचता है kresco graph भी used होता है growth of plants के मेजर करने के लिए growth of plants को measure करने के लिए as we know kresco graph kresco graph now move to next इसमें क्या है guys polarimeter यह guys angle of rotation को measure करने के लिए आता है angle of rotation measure करते हैं ऐसे polarimeter से और यूडियो मीटर से volume of changes measure किया जाता है volume of gases volume of gases measure करते हैं यूडियो मीटर से और polarimeter से करते हैं angle of rotation measure or spectro heliographic is used for photographing sun photographing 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 the sun जैसा कि जब कोई natural phenomena होती है lunar eclipse हो गया solar eclipse हो गया तो उसमें यह guys सुना जाता है यह मतलब सूरज की तरफ नहीं देखना चाहिए नहीं तो आंके खराब हो जाएंगी तो guys यह उसी वक्त मतलब जो उस time की images लेने के लिए यूज करते हैं वो spectro heliograph को use करते हैं ताकि हम sun की images ले पाएं और tonometer guys से यह internal pressure internal pressure of eye को measure करने के लिए और इसकी guys जो study होती है वो tonometry गोलते हैं tonometry इसमें क्या guys जैसे कोई eye-related disease होती है glucoma तो उसकी पूरी study करते हैं tonometry में कि किस basis पर disease किस कारण बस होई है किस कमी से glucoma होता है उसमें जो उसकी study करते हैं वो tonometry गोलते हैं और इस parameter से guys स्पेर का स्पेर की diameter measure करते हैं spare diameter measuring device है यह sparometer for mac meter guys instrument mainly used in aircraft to measure air speed as a mac number as a mac meter as a mac meter यह guys aircraft में जो होता है air speed को measure करने करी जो speed जब aircraft move करता है तो जो speed जो air की होती है मनलब कि speed को force करना पड़ता है कि air speed को face करना पड़ता उसको measure करता है और as a mac number physical quantity mac number और guys देखते next क्या है radar यह guys presence of presence of aircraft को measure करने के लिए होज होता है कि कितनी distance पे aircraft और रहा है कितनी distance पे अभी तो यह radar के use करते है यह mainly used by defense system of any country magnetometer से guide intensity of magnetic force को measure करते है intensity of magnetic force को measure किया जाता है I hope guys आपको समझ आया होगा मतलब अगर आप guys यह सारे जो 50 मैंने बताए है 50 instrument यह सारे कर लेते हैं तो आपको जो इससे question related आएगा हो बहाँ है इससे बहाँ नहीं जाने वाद और आपकी यह दो number बिल्कुल पक्के हैं और वाइचान से यह दो question पूछ लिया वाइचान से रीजिनिंग में भी पूछ लिया और general science में पूछ लिया तो चार नंबर पक्के हैं और guys अगर आप इसको pdf में चानते हैं तो मैंने इसका जो description में मैंने इसका link दे दिया आप हाँ से pdf में भी download कर सकते हैं और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो please इसे subscribe कीजिए चैनल को मेरे और like कीजिए वीडियो को और comment कीजिए और अपने दोस्तों को save कीजिए ताकि वो भी इसका फाइदा ले सकें और please please मेरे चैनल को जरूर subscribe कीजिए ताकि मेरे चैनल ग्रोव हो सके Thank you for watching this video